वेल्कम टू साइनोसिस सॉल्यूशन्स तो गाईज इस वीडियो में जो हम डिसकस करने वाले है यहां पर अभी भी हम countrall flow को discuss कर रहा है गाईज, countrall flow के जो दूसरा statement जो है अमारा iterative statements उसको जो हम गाईज इस वीडियो में group of basically statements पे अगर हम कोई भी action या basically उनको execute कराना चाहते है multiple times तो उसके लिए जो हम iterative statements का help लेते हैं तो guys यहाँ पे ध्यान से सुनिए अगर हम कोई भी group of statements पे अगर हम उनको multiple time execute कराना चाहते हैं तो उसके लिए जो हम iterative statements का use लेते हैं तो चलिए guys यहाँ पर मैं statement भी लिख देता हूँ इसका तो guys यहाँ पर देख सकते हैं मैंने statement को भी लिख रखा है यहाँ पर देखिए मैंने क्या लिखा है if we want to execute a group of statement multiple times then we should go for iterative statement ठीके guys अगर हम किसी भी group of statement को बार बार execute कराना चाते हैं repeatedly execute कराना चाते हैं तो उसके लिए जो हम iterative statements का help लेते हैं तो guys हमारा सबसे पहला iterative statement है for और दूसरा है हमारा while तो यहाँ पर जो सबसे पहला iterative statement जो मैं discuss करूँगा वो क्या है हमारा for loop for loop के बारे में यहाँ पर मैं आपको एक idea दूँगा इससे पहले guys मैं आपको बता दू कि sequence क्या होता है मैं आपको sequence के बारे में कुछ बताना चाहता हूँ sequence basically python के अंदर अगर आप range data type का use करें guys यहाँ पर मैं बता दूँ अगर आप range data type का अगर आपने वीडियो नहीं देखाया मेरा वहाँ पर मैंने बताया था अगर range data type का use करके सपोस करें आप कुछ ऐसे लिखते हैं तो यह क्या करता है एक sequence generate कर देता है guys number का और sequence के अंदर कौन-कौन से number होंगे आपके 0,1,2,3 ऐसल यह 9 तक जो हैं यह sequence इसका sequence generate कर देता है number का guys वैसे similarly अगर आप range data type का use करके अगर आप दो परामेटर पास कर रहे हैं यहाँ पर 1,20 तो यह क्या करें सपोस करी 1,20 आप पास कर रहे हैं तो यह क्या कर रहे हैं यह भी एक number का sequence generate करेगा जो स्टार्ट होगा 1,2,3 से और कहा तक जाएगा guys यह जाएगा 19 तक क्योंकि यहाँ पर जो भी आप value पास करना है उससे एक कम number जो है sequence के अंदर generate होता है यहाँ पर last मैंने starting value क्या रखा है 1 तो starting value जो है यह basically इसको consider करता है यहाँ जो ending value है उससे एक number कम लेता है तो यह sequence के है 19 तक generate हो जाएगा सही मैंने आपको range data type का third form भी पढ़ाया था guys यहाँ पर मैंने बोला था 1 से लेके 20 और यहाँ पर कॉमा लेके 2 यह 2 क्या बताता है interval मतलब first number print होने के बाद उसके बाद 2 add करतेगा उसके बाद second number print होगा फिर 2 add करके third number print होगा तो इसका sequence कैसे generate होगा suppose कर यह 1 print होगा तो 1 में 2 add करेगा तो फिर कितना print होगा 3 print होगा 3 में 2 add करेगा तो 5 print होगा तो ऐसे जो है यहाँ यह sequence यहाँ पर generate होता है और यहाँ पर हमारा last number होगा हमारा 18 ऐसे अगर यहाँ यहाँ पर आप देख सकते हैं काफी easy है यह कोई इसमें कोई बहुत major चीज नहीं है बड़ यह मैंने के बिसकली concept के अंदर sequence को discuss करा कैसे sequence generate होता है next sequence के अंदर अगर हम बात करें को हमारा string भी विसिकली हम इसको भी सीक्वेंस भी ही बोलते हैं और अगला जो है हमारे सारे लिस्ट हो गया है ट्यूपल हो गया डिक्स्नरी हो गया उग्या है यह सब क्या है क्लेंस है हमारे जो ह्wang यहां पर sequence आपको बता दिया मैंने क्या होता है अब देखें for loop basically क्या करता है अगर आप किसी भी sequence के हरे element पर अगर आप कोई action perform कराना चाहते हैं कोई भी action चाहिए वो fetch करना हो उनको change करना उनके value का अपड़ेट करना हो कुछ भी अगर आप perform कर रहना चाहते हैं किसी भी sequence के ह आप करने स्ट्रिंग उस कर ना चालते हैं किसी भी सीक्वेंस के अगर आप का रहborg है ये टीमेंटले जीलो क्या है। पर लूप का यूज करते हैं तो चलिए यहाँ पर लूप का भी स्टेट्मेंट मैं यहां पर लिख देता हूं गाइज तो देखी यहाँ पर मैंने for loop का भी statement लिख दिया है, यहाँ पर क्या है, if we want to execute some action for every element present in some sequence, it may be string or collection, then we should go for for loop, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, basically यहाँ पर यही जो मैंने theoretical चीज़ जो आपको बताई थी, वही मैंने यहाँ पर लिख दिया है, तो चलिए आप for loop का syntax देखत बिना syntax जाने जो हैं, यहाँ पर loop को basically हम लिख नहीं सकते, तो सबसे पहले हम क्या लिखते हैं, for x in, और जो भी हमारा sequence है, for x in sequence, और यहाँ पर जो भी, यहाँ पर for loop का body लिखते हैं, यह body, basically इसके अंदर जो भी action हम को perform कराना है, वह हम लिखते हैं, अब देखी, यहाँ प कोई list है, इसके अंदर value है, 10, 20, 30, 40, ऐसा कोई value है, ठीक है guys, अब देखी, यह क्या करता है, for, अगर आप ऐसे लिखते है, for loop का use करते है, for x in, यह sequence का नाम आपका है, l है आपका यहाँ पर, यह उठा के यहाँ पर रख दिया, sequence के जाग पर आप नाम रख दीजे, for l in x, print x ऐसे लिख दिया, print x, for x in l, sorry, तो अगर यह लिखते हैं, तो देखें, होता क्या है, यहाँ पर, आपका जो sequence है, यह 10, 20, 30, 40, यह क्या है, यह सारे values है, आप देखें, for x in l, x क्या होगा, सबसे पहले आपके पास 10 के पास जाएगा, तो x के अंदर सबसे पहले value क्या होगी 10 तो यह 10 को print कर देगा, फिर क्या जाएगा, यह x 20 के पास जाएगा, फिर 20 को print कर देगा, फिर 30 के पास जाएगा, 30 print कर देगा, फिर 40 के पास जाएगा, 40 print कर देगा, तो यहाँ पर basically क्या है, अंदर में मैंने print लिखा है, तो यह print कर रहा है, यहाँ पर हर एक value को print कर देगा और यह देखिए यहां पर यहां पर पर यहां पर अंदर मैं अगर मैं प्रिंट के जघाहा पर इस ब्लॉक के अंदर कोई भी एक्सली लिख दूं तो हर एक सिरूंस के हर एक कोद इसकी हर एक इनिमेंट पतल apert कि उसके हरेख एक से सब्सक्राइवनेट के रिक्ति हिएЕ प्रोग्राम के फर्म में हम देखेंगे अबाद में तो सबसे पहले आपको जो है फौर्लूग का सींटेक्स बता दिया है और जब हुआ था यह नहीं रिमेंट के लिए बैसिकली इग्जिक्यूट होगा यहां पर मैंने बताया था जब इंदा मैं रिखा था यह हर एक यहें और उसको यहां पर देख लोगभा यहां पर एक उबर्वियू मैंने यूदर से अई सब्सक्राइब सीथे समझते हैं यहां पर बार का प्रोग्राम लोंगा यहां po यहाँ भी एक करने का मतलब यह नहीं कि मैं कर रहा हूं यहां पे आप कुछ भी निखले सपोज एक एंपोट लेलिए कोई एक ईनपूट यहां से यूज़र से तो यहां पर लित्व को लिसका है एनिस त्रीम भोल देता हु कोई म force इंटर कर सकताई यूसट और तो मैं क्या करूँगा हर एक element को basically हर एक लेटर string के अंदर हर एक element क्या होता है मैंने बताया थे यहाँ पर पाइथन जो string लेना इसके अंदर एक-एक element अगर आप देखे तो सबसे पहला element क्या है पी है दूसरा क्या है वाई है फिर तीसरा है टी ऐसे क्या करना एक-एक लेटर इसको basically क्या कर सकते हैं कोई भी variable यहां पर कोई भी name यूज कर सकते हैं तो यहां पर क्या कर लेटर के पास जाएगा और उन लेटर को प्रिंट करेगा चलिए यहां पर control shift f10 प्रेस करते हैं यहां पर यूजर से यूजर से यहां पर मैं इनपूट मांग रहा हूं और यहां पर मैं इनपूट के अंदर basically यहां पर एक string डाल लाँ python इंटर हिट करता हूं यहां पर देखे हर एक element को जो है इसने क्या करा प्रिंट कर दिया यहां पर देख सकता है python यह हर एक element के पास गया एक एक बार और उसको क्या करा इसने प्रिंट कर दिया आप देख सकते हैं कितना easy है यहां पर for loop और यहां पर देखे body के अंदर जो मैंने print statement लिखाई यह क्या है जितने भी sequence के अंदर element है उन सबके लिए जो है execute होता है तो यहां पर देखे एक तो मैंने ऐसे कर लिया यह हर एक element को print करना ठीक है और यहां पर print करने अब देखे कोई action perform करता हूं इस पर यहां पर क्या करूंगा मैं साथ में इनके कुछ नया string जोड़ देता हूं सब्सक्राइब यहां पर पी है उसके साथ इससाथ मैं जो है यहां पर यहां पर जोड़ देता हूं तो यह क्या करते हैं और यह एक एलिमेंट के साथ यहां पर फॉर प्रिंट कर रहा है तो यहां पर देखिए क्या करा मैंने एक उपरेशन पर फॉर्म कर दिया हर एक एलिमेंट को चेंड कर दिया तो यहां पर एक एलिमेंट के साथ क्या है form और यह जो है print कर रहा है यहाँ इसका कोई sense नहीं है बट मैंने आपको यहाँ पे दिखाया है कि आप जो है body के अंदर जो है print भी कर सकते हैं कोई changes भी ला सकते हैं बहुत सारा चीज है तो चलिए एक एक करके हम जो है example के form में देखेंगे guys अब देखें guys यहाँ पे हर एक element जो है अब इसको for को हटा देता हूँ और वापस से run करके आपको समझाता हूँ इसको वापस से इसको run करा अब देखें यहाँ पे सारा element जो है print हो जाएगा यहाँ पे जो भी लिखूंगा string तो python ही लिख लेता हूँ string भी होने वाला है तो मैंने आपको string data type जो है पढ़ाते समय भी मैंने आपको बताया था थोड़ा बहुत idea दिया था string format basically हम operators के बारे मैंने बताया था slicing operator के बारे में तो यहाँ पे string का index value 0 से start होता है और यहाँ पर जैसे आप right side move करते जाते हैं तो index value बढ़ते जाता है और यहाँ पर left से अगर राइट से left जाते हैं तो यह index value negative में चलता है तो ऐसे जो है कुछ index value होता है तो चलिए घर आपको मैं क्या करना चाहता हूं हर एक लेटर को जो है उसके index value के साथ प्रेंट करना चाहता हूं तो सपोस्करिये मैं ऐसे प्रेंट करना चाहता हूं कि the element present at index value 0 is p the element present at index value 1 is y the element present at index value 2 is t तो इसके लिए मैं कैसे program लिखूँ गईस तो यहाँ पर मैं program लिखने में time waste नहीं करना चाहता मैं जो है program को copy paste कर लेता हूं और आपको explain कर देता हूं तो चलिए गाइस यहाँ पर मैं program लेता हूं अपना और देखिए यह हमारे कहे हैं नया program जो की index के साथ हमारा value print करेगा अब देखिए यहाँ पर यह program basically कर क्या रहा है यहाँ पर देखिए पहले तो user से एक आप जो है string मांग रहा है और एक मैंने variable बना लिया है i is equal to 0 यह क् सब्सक्राइब करता है तो सबसे पहले यह क्या करतेगा और उसके बाद यह पूरी के पूरी के पूरी बॉरी बॉरी यहाँ पर क्या हो जाएगा आइ का वैलिव इंक्रिमेंत हो जाएगा अब यहाँ यहाँ से Alright और यहां पर प्रिंट करेगा यहां पर यहां पर करते हैं और आपको आउपट भी ऑफजर्व कराता हूं यहां पर यहां पर देखें तो यहां पर प्रिंट कर सकते हैं तो यहां पर आपको मैंने रेंज डेटा टाइप के बारे में यहां पर बताया था कि यह कैसे सीकुएंस जनरेट करता है यहां पर चलिए आपको दिखा देते हैं यहां पर बताया था कि अगर आप रेंज टेन लिखते हैं तो यह पर यहाँ पर suppose कर यह आप ऐसे लिखते हैं for i in range जैसे लिखते हैं guys for i in range 10 लिखते हैं guys अगर ऐसे और यहाँ पर लिखते हैं print अगर आप कोई ऐसे print statement लिखते हैं print python लिखते हैं सब्सक्रेंद व्यां प्रिंट इस्टेट्मेंट लिए तो अब गाइस देखें यह क्या करता है यहां पर देखें बन को हैं से levels क्टमेंट उगाERO तो कि प्रोग्र्राम लेते हैं और आपको क्या बताया उसको आपको दुए है यहाँ पर लूप लेता हूं पर आई इन यहां पर लेता हूं और रेंज क्या है हमारा टेन लेता हूं यहां पर आई इन रेंज टेन और यहां पर इसके बाद मैं लिखता हूं इसको run करते हैं यहां पर देखिए count करिए गाईज आप यहां पर count कर लिजी यह दस बार ही print हुआ होगा तीन 36 39 और एक 10 यहां पर देख सकते हैं दस बार जो यह python print हो गया है तो यहां पर range के इसलिए अगर आप आई करते हैं जो आपने या है लोकल लक्ट करदें तो यह क्या करते हैं करते यह क्यों आओ्ट से मिल प्रेंट कर देगा चलाे इसको monitor को और गया है जीरो एख से लेकर यहाँ पर वैसे ही जो है आप जो है इवेन नमबर और नमबर सब प्रिंट कर सकते हैं सब्सक्रिए आपको और नमबर प्रिंट करना है या इवेन प्रिंट कर लिजी इस बार इवेन नमबर प्रिंट करना चाहते हैं आप 0 से लेकर 20 के बीच में या आप 0 से लेकर 100 जो भी आप चाते हैं उसके लिए इसको यूज कर सकते हैं तो यहां पर मैंने आपको इसके भी केस में बताया था आपको कि for loop कैसी for loop के help से even number कैसे लिकाला जाता हूँ यहां पर वापस बता देता हूं यहां पर लिखे hellX IN और यहां फिर से आप रेंज का Sex करेंगे क्योंकि यह क्या करता है number second generate तो यहां पर मैं लिखूंगा रेंज मैं दे रहा हूं even number होगा तो इसको क्या करआंगा मैw print कर लूँगा x को और नहीं तो अगर even नहीं होगा तो उसके लिए कोई condition ही नहीं lsky तो तो चलिए इस प्रोग्राम को run करते हैं कर यहाँ ठेकर सारा even number हमारा प्रिंट हो जाँगा 0 से लेके 20 के बीच में यहाँ पर आप देखे 02468 ऐसे ही यह क्या करा हमने event number को print कर लिए अगर यहाँ पर not equal to 0 कर ले तो यह क्या कर देगा यह आपका odd number print कर देगा guys यहाँ पर run करता हूँ यह देखे सारा odd number यहाँ पर हमारा print हो गया आप देख सकता है काफी easy है यहाँ पर for loop को use करना कोई बहुत complex logic नहीं यहाँ पर लग रहा है next guys यहाँ पर range data type का जो मैंने 3 form आपको बताया था यहाँ पर देखे 3rd form भी बताया था और यह 3rd form का कुछ variation भी यहाँ पर मैं उस समय भी साइज मैंने range data type type discuss करते समय बताया था यह क्या होता है one जो आप डालते हैं यह क्या होता है starting index होता है यहाँ से value sequence के अंदर start होती है और इसको include करा जाता है फिर दूसरा value जो अगर आप डालते है यह क्या having the whole sell यहां सबसे पहला value आपका one है उसके बाद यह क्या है इंक्रेमेंते बाड़ आपने टू कर रहता है तो वन के बाद उसमें टू एड करके जो है अगला Oprah तो अगला नमबर प्रिंट हो सबसे पहला सबसे पहले परामीट है आई पस्क्राइब, value starting value जो है consider हो जाता है तो सबसे पहले आपका starting value यह input में consider करेगा basically जो sequence generate होगा उसमें आपका starting value जो है present होता है next देखिया आपको ending value लिखना होता है ending value क्या है आपका ending value क्या होगा suppose कर यह 0 लिख लेता हो गई अब देखिए इस case में जो है यहाँ जब आपका increment positive कर रहा है आपका जो है इसमें increment अगर positive है यहाँ और दो-दो का increment हो रहा है तो यहाँ पर क्या होता है ending value है उसमें एक कम value लिए जाता है sequence के अंदर एक कम value लिया जाता है औब देखिए जब आपका यहाँ पर 10 से लेकिए आपको क्या करना है यहाँ पर आपने ending value 0 डाला है तो यहाँ पर एक ज्यादा value होगा क्योंकि यहाँ negative sequence के case में क्या होता है एक ज्यादा value होता है आप यहाँ पर last में क्या कर रहा हूँ minus 1 लगा रहा हूँ यहाँ पर क्या है guys देखिए आप minus लगा दिया guys तबी next number generate होता है sequence का वैसा ही आप 10 के अंदर minus 1 को जोड़ेंगे तो अगला number क्या होगा 9 generate होगा 10 के बाद क्या होगा number 9 generate होगा 9 के बाद 8 generate होगा ऐसा ही जो हमारे sequence के अंदर number generate होगे तो यहाँ पर देखे इस जो अगर आप negative value ले रहे हैं अगर third argument के जगा पर negative value ले रहे हैं 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 यह sequence अमारा generate होगा यहाँ पर जो भी आपने ending value लिया है उससे एक number ज्यादा generate होता है तो यहाँ पर क्या एक value ज्यादा क्या है 1 तो यहाँ पर देख सकते हैं आप guys negative sequence के अंदर कैसे generate होता range data type कैसे values generate करता है और positive sequence के अंदर कैसे generate करता है तो guys मैंने आपक क्या करूँगा guys number print करूँगा descending order में 10 से लेके 1 तक यहाँ पर 10 से लेके 1 तक का number हम प्रेंट करेंगे descending order में तो चलिए उसके लिए क्या करूँगा सबसे पहले requirement क्या for loop लूँगा यहाँ पर लूप लेने के बाद एक local variable लूँगा x for x in यहाँ पर लिखूँगा range और मैंने increment कराना आपको हर बार minus one increment कराना तो उससे क्या होगा value degrees होती जाएगी तो यहाँ पर देखिए यह लिखिए अब आप क्या कर यह print कर लिजिए x जो है आपका value जो basically generate होड़ा x के हाँ जो number sequence generated हो उसके हर एक element को basically यह क्या करेगा print करेगा चलिए इसको run करते हैं guys control shift f10 करते हैं और देखिए यहाँ पर हमारे cat 10 से लेके one तक का sequence generate हो गया है यह cat decreasing order में यही मैं आपको यहाँ पर समझा रहा था guys यहाँ और यह काफी important है guys यह आप जो आगे जाएंगे study basically अगर आपको यह बड़ा बड़ा program लिखते हैं तो उसके अंदर range data type का काफी use होता है for loop के साथ ब range का example दे दिया आप जो है हमारा कह रहाता है collections का collections का example देता हूं लिस्ट यूपल वगएरा यूज करके आपको दिखा देता हूं आप कैसे for loop के help से access कर सकते हैं तो चलिए guys यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूं एक list बना लेता हूं तो suppose कर एक variable लेता हूं LST और उसके अंदर जो साइनोसिस solutions यहां पर स्ट्रिंग मिस्टेक मैं कर दे रहा हूं तो आप जो है अगर आप प्रोग्राम में स्पेलिंग करेंगा तो वह तो आपको बताई देगा program उसमें कोई टेंसल लेने के बात नहीं है लेकिन अगर जब आप कही programming competition में जा रहे है या अगर आप कोई programming problem solve कर रहे है तो आप आप जो है थोड़ा सा care करिएगा नेफ्स देखें गाई जो यहाँ पर फॉर्लूप का यूज़ करके मैं जो है एक एक के लिमेंट को प्रिंट करूँगा फॉर एक्स इन और यहाँ पर क्या करना है लिस्ट यह क्या है लिस्ट हमारा सीक्वेंस है यह क् एक करो हूँगा प्रिंट एक्स यह देखें गाईज क्या करेगा फॉर एक्स इन लिस्ट का मतलब का है सबसे पहले एक जाएगा टैन के पास फिर जाएगा ट्वैंट के पास पिर जाएगा थर्टी के पास और हर एक एलिमेंट के लिए यह बॉडडि एक्जिक्यूट हो गया आप देख सकते हैं तो यहीं गया सकते यहां परन कर इसको रहने करेंगे ज यहांपर अपर है हर्यक कर देगा हर्यक कलेंट को print कर देगा चलिए इस बाहर वारीवल नेम महीं गर रहा हूं और वापस हैU करता हूं यहां मैं देख हर्यकnothing कर रहा हूं और बाता है सब्सक्राने बताए है इसके अंदर नहीं रहा तहां बीकत करींगें सब्सक्रों करेंगे अगला जो हम प्रोग्राम नहीं बिसिकली मैं बोलूँगा concept आपको जो मैं while loop का दूँगा while loop क्यों यूज करते हैं गाईस और क्या आप बिसिकली ये for loop से अलग कैसी ये सब सारा चीज़ जो हम डिसकस करेंगे क्यों हो हमारे दो loop है अगर for के help से अगर काम चल जाता सारा का सारा तो while का कोई जरूवत नहीं था इन दोनों का अलग importance है दोनों को पहले मैं while बता देता हूँ फिर दोनों को compare करके दिखा दूँगा तो गाईस यहाँ पर while loop के बारे हम बता दूँग कि while loop हम तब यूज करते हैं जब हम किसी भी group of statement को बार-बार iteratively execute कराना चाते हैं जब तक कि हमारा condition false ना हो तो इस type के case के लिए जो हम while loop का help लेते हैं तो यहाँ पर ध्यान से सुनिए गाईस कि यहाँ पर जब भी हम किसी group of statement को iteratively execute कराना चाते हैं जब तक कि हमारा given condition false ना हो तो उस case में जो हम while loop का use करते हैं तो चलिए यहाँ पर मैं statement को लिख देता हूँ आपके लिए तो गाईस यहाँ पर मैंने statement भी लिख दिया आपका if we want to execute group of statement iteratively until specified condition is false then we should go for while loop iteratively का मतलब क्या है गाईस repeatedly बार-बार basically repeatedly बोल सकते हैं बार-बार repeatedly ब्ली बार-बार जो है repeat करके रिख स्टेटमेंट इग्षिट करें तो उसको बोलते है repeatedly तो गाईस यहाँ पर next जो मैं आपको बता रहाँ यहाँ यहाँ जो syntax के बारे में हम discuss हम्हें वाइल लूप के syntax के बारे में यहाँ मैं आपको syntax stories बता दूँ तो बैंद इसके लिए जो है मूझे एक एक्जामपल लेना पड़ेगा तभी मैं आपको अच्छे से समझा पाऊंगा तो यहां पर देखें क्या करना है अब अब मैं यहां पर example लेता हूँ और यहां पर सब्सक्राइब यहां पर एक मैं एक्स वेरियाबल लेता हूँ जिसके अंदर यहां पर इस प्रोग्राम को अभी मैं रन कर दूँ तो यह क्या होगा इन्फाइनाइट लूप में चला जाएगा यह वार वार वन की वैल्यू प्रिंट करते रहेगा तो इन्फाइनाइट लूप का वाद में डिसकस करेंगे तो यहां पर अभी क्या करता हूं guys तो यहां पर x less than 10 यह condition true यह क्या करेगा एक्स को print कर देगा और इसी के basically while loop के body के अंदर अगला statement मैं क्या लिख रहा हूं x plus equal to one यह क्या कर देगा यह compound assignment operator है तो यहाँ पर देखिए आपको आप यहां पर देखिए अब है क्या करदे गा Hample का मतलब प्रिंट हो जाoj होगा इसे कहा है यह चलेगा वाई कंडिशन तब तक true रहेगा जब तक कि यह x का value 10 से कम है मतलब 9 तक है अगर 10 हो जाता है तो यह हमारा जो condition false हो जाएगा हमारा while look नहीं execute होगा तो यह हमको क्या print करेगा यह 1 से लेके 9 तक basically values प्रेंट करेगा तो यहाँ पर सबसे पहले x की value 1 है तो 1 के लिए false है तो गाइस इस program में हमारा देखी यह value तब तक print करेगा कि जब तक कि यह हमारा false नहीं हो जाता है यह condition और यह condition तब false होगा जब x की value increment होके 10 हो जाएगी तो चली इसको run करते हैं गाइस control shift extend करना आपको यहाँ पर देखी हमारा x से लेकर 9 तक का value यहाँ पर print होगा आप हो जाएगा तो यहाँ पर जो है उसके बाद जो है आपका while loop execute होना एक डम बंद हो जाएगा तो यहाँ पर चलिए कुछ और एक्जामपल लेलता है यहाँ पर मैं कुछ यूजर से कोई n number मांगूंगा और उसका जो है सम प्रिंट करूंगा गाइस ठीक है सम और बोलता हू एं बोलता हूं यूजर से बिसिकली यहाँ पर इसको इंपूट में convert कर लूँगा और यहाँ से user से input लूँगा इसके अंदर बोलता हूं इंटर एनी नंबर ठीक है इंटर एनी नंबर कोई भी नंबर प्रिंट करेगा और उसका जो बी नंबर होगा उसका first एन नंबर का हम some print कर देंगे अगर supposes का बससे पहले अपको क्या करना क्लिएग वैरिपल क्रेट कर लेना सम इंदर यहां पर आपको क्या करना है वाईल लूप को स्टाट करने के बाद क्या करना है आप एक और ले लिजे सबसे पहले अधर बैरियोबल ले जिसके अंदर आप यहां क Alberto अदर आप है यहां पर आई और यहां पर लेस देन एंड ठीक है गाईस वाइल आई लेस दन इकोल टो एंड कर लीजिए मतलब कि जब तक यह आई की वैल्यू एंड से छोटी होती है आप सपोस्ट कर यहां पर देखें मैं पेंड टैबलेट के हेल्फ से समझाता हूँ गाईस पहले इस प्रोग्राम को समझा देत होगा ठीक है इसके लिए क्या करना है अब देखें अब इसको प्रोग्रामेटिकल फॉर्म में कैसे कनवर्ट करेंगे पहले सम लेल यह एक वरिएबल उसके अंदर वैल्यू जीरो रखें इसके अंदर जो हम टोटल सम स्टोर कराएंगे लास्ट में और एक वैल्यू अब देखें यह कैसे एक्जिक्यूट होगा और यहां पर फिर क्या करना है आई इक्वल टॉ आई प्लस वन अब यह देखें बिसिकली यह क्या करेगा आपको दिखाता हूं आई का वैल्यू सुरू में कह जीरो तो जीरो कह है अग सब्सक्री उसर ने एंड का वैल्यू ड इस बार क्या हो जाएगी ठीक है आई की वैल्यू वह गहीं फिर आप नंबर का वैल्यू थी आप टुब्क्री तो इस बार त्री और यहां पर फिर क्या हो जाएगा तो इस पर sum क्या हो जागा 6 हो जाएगा और यह I का value 4 तो यहां पर देखे I का value भी increment कर रहा है आपका sum भी होते जा रहा हर एक number का यहां पर और देखें जैसे ही यहां पर number आपका 10 आ गया यहां पर 10 आ गया I less than equal to 10 यह condition true है तो आपका जो भी पुराना number होगा उसमें आपका 10 आट करके यहां पर जो value store हो जाएगा sum के अंदर और यहां पर I का value increment होके 11 हो जाएगा last में 11 हो जाएगा तो यहां पर जैसे ही 11 रखा 11 less than equal to 10 यह condition false होगा और यही पर आपका while loop रूख जाएगा तो चलिए इसको बिसिकली प्रोग्राम के form में देखते हैं यह कैसे हो रहा है तो यहां पर मैंने क्या करना है i less than equal to n और यहां पर क्या कर लेना sum को बिसिकली यहां पर compound assignment operator यूज करूंगा sum plus equal to i यह क्या करेगा i की value जोड़ते जाएगा sum के अंदर और यहां पर i को भी increment कराऊंगा मैं हर बार i plus equal to 1 तो चलिए इसको run करते हैं guys run करेंगे तो यह user से एक number मांगड़ा सपोज करिए मैंने 10 डाला और 10 डालके इंटरेट करा तो यहां पर sorry यहां पर मुझे sum को भी print करना है यहां पर print करना बूल गया अब देखिए sum variable के अंदर क्या है updated value यहां पर store होगी उसके अंदर sum के अंदर और यहां पर मैं sum को print करूंगा तो यहां हमारा first and number का sum देदेगा यहां पर चलिए run करते हैं यहां पर 10 इंटर करता हूं और इंटर हीट करता हूं यहां पर देखिए 55 जो है यह हमारा sum है basically 0 से अगर आप जोड़े 0 plus 1 plus 2 plus 3 तो गाइस अगर आप ऐसे जोड़ेंग है तो इसका जो sum आ जाएगा वो 55 आएगा चलिए इसको run कर लेता हूं आपको कि आप कैसे body declare करते हैं इसके syntax को मैंने बताया था यहां पर program भी आपको बता रहा हूं तो यहां पर आपको दिखा दिया मैंने कि आप first and number का sum कैसे ले सकते हैं और वैसे ही यहां पर जो है जाता तो यहां पर input जब तक match नहीं कर जाता हमारे वैल्यू से तब तक हमको जो है इससे मैं input मांगूंगा यूजर से ठीक है तो चलिए इस टाइप का program देखे कैसे लिखेंगे यहां पर मैं बतातूं यहां पर सपोस्ट करिए एक name variable बना लिजिए और इसको इसके अंदर आपका name के अंदर जो value है यह not equal to अगर यह equal नहीं है अपने जो value यहां पर store करा यहां पर जो value assign करा है अगर इसके बराबर नहीं है तो यह क्या करेगा बार बार user को input लेने के लिए बोलेगा तो यहां पर मैं name variable के अंदर user से input लोंगा यहां करूंगा input basically input method का use करूंगा यह आप इंपूट क्या है यह function है क्योंकि यहां पर मैंने class के अंदर नहीं लिखा है तो यहां पर मैं input function का use करूंगा और यहां पर बोलूंगा इंटर नेम और वह नेम इंटर करेगा तो यहां पर देखेए यह क्या करेगा यह तब तक यह वाईल लूप execute होगा जब तक आप हमने नेम के अंदर जो है यह value piece नहीं store करा है यह तब तक condition basically आपका true रहेगा और उतनी बार यह execute होगा अगर name not equal to piece है तो यह फिर क्या करेगा फिर से आपसे input मांगेगा अगर name basically आपका दोनों match कर जाता है दोनों अगर आपका match कर जाता है तो आपका यह while look का condition false हो जाएग यहाँ पर आपको क्या लिखना है guys एक variable create कर लेना है और उसके अंदर क्या करना है आपको empty string छोड़ देना है और यहाँ पर फिर आपको है while loop का use कर लेना है while आपका लिजे name और यहाँ पर लिखना है not equal to piece सपोज कर यहाँ पर मैं name डालना हूँ और जब तक कि यह piece के name ठीक है यह यहाँ पर user name इंटर करेगा और यहाँ पर last में जो है while loop के बाहर एक statement लिख लेता हूँ यहाँ पर statement लिख लेता हूँ दूँगा तब तक यह बार-बार हमसे name मांगते रहे चलिए इस बार मैं name के अंदर python डालना हूँ ठीक है इंटरेट करा फिर से name माग रहा है और देखिए यहाँ जैसे ही मैं यह हमारा जो नाम यहाँ पर मैंने डाला हुआ हुआ है उसको इंटर बिसिकली इंटर तो यहाँ पर पताया था if you want to execute group of statement iteratively until the specified condition is false then we should go for while loop तो यहाँ पर जब तक कंडिशन false नहीं होता गाईस तब तक यह जो है loop execute करता है इस type के loop को जो हम while loop बोलते हैं next book गाईस जो हमको पढ़ना है यहाँ इंफाइनाइट लूप का concept इंफाइनाइट इंफाइनाइट लू लूप मैं आपको इसके लिए मैं देखिए यहाँ पर प्रोग्राम लेता हूँ यहाँ पर बताता हूँ इंफाइनाइट लूप basically क्या होता है अब देखें क्या हो रहा है suppose करी यहाँ पर मैंने जब एक और example पहले लिया था उससे मैं बताया था suppose करी आप एक variable लिए i और transmit यहां पर करा लेजए print और यहाँ पर क्या करा लिजी आप इस प्रोग्राम को अगर आप रन करते है तो यहाँ पे क्या विद्वाद आय की वैल्यू को को increment करा रहे हैं तो यहां पर यहां पर यह इनदर आई का वैल्यू को increment करा रहा है यह condition हमेशा आपका true रहेगा और ज तो इसको उसको उसके उपर क्लिक करना यह हमारा लूप यहां पर स्टाप हो जाएगा तो देखे इस टाइप के सिनारियो में आपका इन्फानाइट लूप के अंदर चला जाता है जब आपका कभी भी कंडिशन फॉल्स होगा ही नहीं तो उसकेस में क्या होगा आपका इन्फानाइट लूप में चला जाएगा अगर आप आई की वैल्यू हर बार इंक्रिमेंट कराता है तो यह एक पर्टिकुलर पॉइंट प बात कंडिशन फॉल्स हो जा रहा है बड़्यव पर जब आई की वैल्यूं इंक्रिमेंट ही नहीं कराते तो वह वैल्यू उतनी रह जाती और जब आप इसको रण करते हैं तो यह क्या करता है इंफानाइट लूप के अंदर चला जाता है तो यहीं इन्फानाइट लूप क के अंदर चले जाते हैं